Hello guys, I hope you are well. Guys आज हम स्टार्ट कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर 121 accounting ratio से लिया है question. Working capital turnover ratio में कैलकुलेट करना है फॉर Class 12। देखो गाइस, स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन। मेरा चैनल है एक्सेस टू कॉमर्स। आपको मेरे चैनल पे बहुत सारे वीडियोस मिलेंगे, बहुत सारे क्वेश्चन बैंक मिलेंगे। साथ ही साथ मेरा एप्लीकेशन है ए टू सी, जिसमें आपको accounts और इकोनॉमिक्स का एक कंबाइंड कोर्स मिलेगा और साथ साथ में Entrepreneurship का एक सिंगल कोर्स मिलेगा। इस, इन दोनों ही कोर्सेज में आपको मिलेंगे notes, video lectures, previous year question, sample papers और बहुत सारे केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन, साथ ही साथ t s grewal के सॉल्व क्वेश्चंस। ठीक है गाइस, accounts और इकोनॉमिक्स का जो कंबाइंड कोर्स है उसका बहुत नॉमिनल चार्ज है 1000 रुपीज़ और Entrepreneurship का जो कोर्स है उसका चार्ज है 500 rupees. So you can grab the opportunity and you can start your journey. Download my app from Google Play Store. A to C is my name, name of the app, और आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक भी मिलेगा साथ में। So let's start question number 121। ये मैंने क्वेश्चन लिया t s grewal 24-25 एडिशन से, पेज नंबर 3.118 पे। देखो क्या बोला है, capital employed rupees 2 lakh, net fixed assets rupees 8 lakhs, cost of goods sold और cost of revenue from operations is 40 lakhs, GP is 20% on cost, calculate working capital turnover ratio. हमें नि-, यहाँ पे निकालना है Working capital turnover ratio, मतलब WCTR। ठीक है, इसके लिए हमें चाहिए रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस और Working कैपिटल। मेन जो हमारा इंग्रेडिएंट है जो मुझे चाहिए, हमें चाहिए Working capital turnover ratio के लिए, Working capital turnover ratio is equal to revenue from operations, revenue from operations divided by working capital. ठीक है, हमें पूरा डेटा निकालना पड़ेगा, ये दोनों आइटम हमें निकालने पड़ेंगे इस गिवन इन्फॉर्मेशन से। देखो सबसे पहले हमें दे रखा है कैपिटल एम्प्लॉयड रुपीज़ 12 लैक्स और नेट फिक्स्ड एसेट्स रुपीज़ 8 लैक्स। तो देखो हम इससे करंट एसेट की वैल्यू निकाल सकते हैं। हमने जो कैपिटल एम्प्लॉय करी है बिजनेस में, वो कैपिटल एम्प्लॉयड फिक्स एसेट्स में जो भी एम्प्लॉय हुई है वो माइनस कर दो। फिक्स एसेट जितने भी उनकी वैल्यू को माइनस कर दो। जैसे फिक्स एसेट्स में जो पैसा लगाया वो माइनस हो जाएगा, तो बचा हुआ पैसा हमने कहाँ लगाया, करंट एसेट में, तो करंट एसेट की वैल्यू आ जाएगी। कैपिटल एम्प्लॉयड हमारे पास 12 लैक्स, इसमें से फिक्स्ड एसेट में हमने पैसा लगाया 8 लाख रुपए, तो 8 लाख माइनस कर दो, तो करंट एसेट हो गया हमारा रुपीज़ 4 लैक्स। एक वैल्यू आ गई हमारे पास करंट एसेट की। अच्छा, इस क्वेश्चन में करंट लाइबिलिटीज़ नहीं है तो हम इसी को Working कैपिटल मान लेंगे। This is the only working capital that we have invested in the, uh, current, uh, assets. ठीक है, इसी को हम Working कैपिटल मान के चलते हैं। अब हमें चाहिए रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस, जो हमें कॉग्स से मिल जाएगा। कॉग्स क्या दे रखा है, 40 लैक्स, ठीक है, और जीपी दे रखा है 20% ऑन कॉग्स कॉस्ट। ठीक है, तो हम लोग क्या करेंगे, COGS is equal to 40 lakhs, ये हमारी वैल्यू हमें दी, दी, दी हुई है, और जीपी हमें दे रखा है, GP is 20% of COGS.
ठीक है, तो जीपी निकाल लेते हैं एब्सोल्यूट टर्म्स में। जीपी है फोर्टी लैक्स का कॉग्स का ट्वेंटी परसेंट, तो फोर्टी लैक्स का ट्वेंटी परसेंट हो जाएगा एट लैक्स, तो जीपी की वैल्यू आ गई एट लैक्स। ठीक है गाइस, अब हमें क्या करना है, जो रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस है उसकी वैल्यू हम कैसे निकालेंगे। Revenue from operations is equal to COGS plus GP. COGS में जीपी ऐड कर देंगे तो forty lakhs plus eight lakhs, gross profit हमारा एट लैक्स, ठीक है, ये हो गया एट लैक्स, तो टोटल हो गया हमारा रुपीज़ फोर्टी एट लैक्स। ये हमारा रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस आ गया फोर्टी एट लैक्स। ठीक है, अब ये जो डेटा है Working कैपिटल हम इसी को मान रहे हैं और फोर्टी एट लैक्स हमारा रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस है, इन दोनों को हम पुट कर देते हैं फॉर्मूले में। Forty eight lakhs is what revenue from operations and four lakh is our working capital. हमने करंट असेट को Working कैपिटल माना है because there is no current liability, तो ये हो जाएगा twelve times, the answer would be twelve times. ठीक है गाइस, तो ये इस तरह से क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। So guys, I hope you understand very well. If you like my teaching please subscribe my channel. Thank you very much.